हेलो और वेलकम टो कूकिट प्रेम नता आप सबका मेरे चैनल बहुत बहुत स्वागत है और आज मैं पपिता की दाल सांबर बना रहे हूं तो देखिए कैसे बनाती हैं यह देखिए इस तरह से बहुत ही टेस्टी बनीगी आप इसको किसी भी चीज के साथ खा सकते हैं बने में तो ला जबाब है एक वार ट्राइब करिए बनता है आप और बनाइए खाईए और देखिए मैं रेसेपी कैसे बनाती हूं और अगर आप मेरे चैनल पर नया है तो प्रीज सब्सक्राइब ज़रूब करिएगा शेयर करिएगा कमेंट करिएगा मैंने नया चनल को को कि मैं अपने साब से अपके सिल से काटेंगे आप महेंं कर सकते हैं लमबा भी कर सकते हैं उस तरह से थोड़ा अच्छा से बून जाएगा तो आज अपने मीडियम हई में रख़ितार काम यह साइक नौligen आधा की लूका है तो आपको कितना बड़ा चाहिए कितना नहीं चाहिए वह अपने हिसाब से आप कर लिजेगा मैंने दाल को भी रहर दाल यूस किया है तो उसको अच्छी तरह से धो के रख दिया है भिगा के और यह मेति हैं तो मेति पत्ता वाला भी बहुत आ रहा है तो अच्छी तरह से मैंने धो लिया है काटके तो उसमें बालू बहुत होता है तो छनी में धो लीजिए तो बालू पूरा निल जी निकल जाता है और यह प्यास के साथ यह मेति को भी मैंने कुक कर लिया है तो आपके पास अगर मेति है तो ठीक है नहीं तो इसकिप कर दिजि पत्ता वाला मेथी कोशिज करिए लेने का तो भी ठंड में बहुत असानी से मिल जाता है और यह देखिए यह पपीता जो मैंने काटके रखा हुआ धोके इस तरह से तो यह सब को अपने हिसाब से छोटा-प्षोटा काटना है बड़ा काटना है उससे आप से आप काट लिज और इसको नमक डालके इसको साथ-साथ इसको कुक करना है तो यह बहुत असानी से हो जाता है मैंने थोड़ा सा इसको अच्छी तरह से इसमें भूंजा है अब भूंजने के नमक डालके भूंज दिया है ताकि अच्छी तरह से कुक हो जाए और इसका पानी आसानी से निकल भक्कन लगाओंगी तो भक्कन लगाने के पाथ दो सीटी इसको देना है ज्यादा देना नहीं है और टामाटर मैंने देखिए दो-तीन टामाटर लिया है बड़ा टामाटर है जो काफी है चोटा-तीन टामाटर कर लिजिएगा और यह अद्रकलोसुन मिर्च का पेस्ट सांथ आप में डाल रहे हुँ है और आपको कितना रखना है ने रखना है वह आपकी मर्जी और आप चाहे तो अद्रकलसुन मिर्च का जो पेस्ट है उसके साथ साथ आप लाल मिर्च भी पॉड़र डाल सकते हैं आपको तीखा अगर ज्यादा पसंद है तो इस तरह से इसको पक जाता है इसको थोड़ा दिर नम् Entertainment बेने डाले दिया तो साथ ही में यह यह असानी से पक जाएगा बस इसको थोड़ा दिर छुला में इसको अच्छा च्छे पकाईएगा अर्मसाले अपनी Новvy साब से आपको ड़ाने है आपको क्या क्या मसाले पसंद है सांबर मसाला भ में मिक्स हो जाने चाहिए और जो मसाले मिक्स हो जाए अच्छी तरह से कुक हो जाए तो इसमें पानी अपने हिसाब से अब डाल दीजिए डाल भी मुझे जो मैंने धोके रख दिया है तो दाल भी मैं साथ में डाल के इसको मिक्स कर दूंगी पानी डाल दूंगी और देखे हिती इसका अच्छा है औरा हो कुछ भूंक वह दे एकुत फहर भी दाल। रखना होगा है दाल इसको देखिए भीगा के पहले से रखा हुआ थि इसमें डाल देमार दें तो आप पहले से दाल पिसा लोक यह प्ला आके लाखने तो पकने लेना है और बाद में कम जादा दुद्धा पानी हो जाएगा तो आप थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं और धनिया जरू पत्ता अला धनिया जरू डालिएगा उसका टेस्ट इसमें बहुत अच्छा आता है और जो मिक्सर ग्रेंडर में जो पीशा था द्रक लसुन मेज का पे अब मैंने थोड़ा इसमें पानी डाल दिया है आपको अगर इतना पानी चाहिए मुझे इतना पानी चाहिए था क्योंकि मैं इसको चावल के साथ ही हमें खाना है इसको तो मैंने थोड़ा सा रसा रखा इसमें तो आपको अगर चाहिए तो सूखा भी बना सकते हैं रोटी से मैं इसको गानिश कर रही हूं और गर्मा गर्म इसको सर्व करिए और टिफिन में बच्चों के टिफिन में भी आप दे सकते हैं तो बच्चे के टिफिन में हैस्बन के ओफिस में यह दे सकते हैं आपको यह बहुत ही अच्छा लगता है और टिफिन टाइट टिफिन तो आ असाने से हो जाएगा, थैंक्स पर वाचिंग मैं वीडियो, बाई,